अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, Nazar India News में आपका इस्तकबाल है। कोरोना वायरस एक खतरनाक और जानलेवा वबा की सूरत में पूरी दुनिया में फैल रहा है। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए महाराष्ट्र राज्य के मुख्यमंत्री ने सख्त इकदामात का हुक्म जारी किया है। इसी के चलते पूरी रियासत में पान, गुटखा, तंबाकू और सिगरेट पर पाबंदी लगाई गई है। ये एक अच्छा कदम है, लेकिन राज्य सरकार को साफ सफाई पर भी ध्यान देना चाहिए। आज हम फिर आपके सामने कुछ नई तस्वीरें लाए हैं, जिनके जरिए हम आपकी तवज्जो एक बार फिर उन चीजों की तरफ दिलाना चाहते हैं जिनकी वजह से कोरोना वायरस या उसकी तरह की दूसरी बीमारियां फैल सकती हैं। ये तस्वीरें खड़ी मशीन रोड, शिवाजी नगर और दरगाह रोड के आसपास की हैं। इन तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि नालों की क्या हालत है। इन इलाकों में रहने वाले लोग भी इन सब चीजों को नजरअंदाज कर रहे हैं। कहीं हमारी ये लापरवाही किसी बड़े नुकसान की वजह न बन जाए। हमारे आसपास के माहौल को साफ रखना हमारा फर्ज है, जिसे कहीं न कहीं हम सही तौर से अदा नहीं कर पा रहे हैं। ये खड़ी मशीन रोड पर मौजूद रहमानिया हॉस्पिटल के पास का नाला है, जिसमें कचरा जमा होकर ये बिल्कुल ही जाम हो चुका है। बारिश के मौसम में अक्सर ये नाला ओवरफ्लो होकर बहता है। इसी गंदगी में मलेरिया और डेंगू के मच्छर पैदा होने का खतरा है। प्रशासन को चाहिए कि इस पर ध्यान दे। ये खड़ी मशीन रोड पर चाइना हाइट्स बिल्डिंग के नीचे की जगह है, जहां पर मानो कचरा फेंकना लोगों का मामूल बन चुका है। अगर ठाणे महानगर पालिका का घन कचरा विभाग ध्यान दे तो इस परिसर को बेहतर बनाया जा सकता है। लेकिन चाइना हाइट्स और उसकी आसपास की सभी बिल्डिंगों के रहवासियों से हमारा सवाल है कि क्या आप सब अपने परिवार को सेहतमंद नहीं देखना चाहते? क्या आप अपने मोहल्ले को अपने घर की तरह साफ सुथरा नहीं रख सकते? हमारा मकसद आप पर तंज कसना नहीं है। हम चाहते हैं कि आपके आसपास का माहौल साफ सुथरा रहे ताकि आप और आपका परिवार बीमारियों से महफूज रहे। खड़ी मशीन रोड पर मौजूद मेमन कॉलोनी के पास के इस नाले की हाल ही में मरम्मत और इसकी सफाई की गई थी, लेकिन कुछ ही दिनों में नतीजा आपके सामने है। रोजाना बिल्डिंग के रहवासी और आसपास के इलाकों के लोग इसमें घर का कचरा और गंदगी फेंकते हैं। इस नाले के आसपास भी कचरा फेंका जाता है। इसी नाले से लगकर मेमन बिल्डिंग का दाखिली गेट भी है। क्या इस तरह से अपनी ही बिल्डिंग के गेट को गंदा रखना ठीक है? शिवाजी नगर में ख्वाजा फखरुद्दीन शाह बाबा म्यूनिसिपल अस्पताल के बिल्कुल सामने ये कचरा और गंदगी हमेशा पड़ी रहती है। इससे सटे ग्राउंड में भी आपको कचरा और गंदगी नजर आएगी। हॉस्पिटल के सामने के इस नाले में साल के बारह महीने गंदगी रहती है। इस नाले का काम अधूरा क्यों है, ये भी एक सवाल है, क्योंकि नाले की मुंडीर से निकली सलाखों से पता चलता है कि नाले का काम अधूरा है। इस पर जो टाइल्स लगाकर इसे बंद करना चाहिए था, वो नहीं किया गया है। यही वजह है कि लोगों को खुले नाले में कचरा फेंकने की आदत हो गई है। इसी गंदगी से होकर आपको हॉस्पिटल तक जाना होता है। ऐसी हालत में बीमारियां लाजमी तौर पर फैलेंगी। हजरत सैयद ख्वाजा फखरुद्दीन शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह की दरगाह के सामने मौजूद साबिर प्लाजा बिल्डिंग के बाजू ये गंदगी और कचरे के ढेर बीमारियों की वजह बन सकते हैं। यहाँ पर नालों की सफाई का सही इंतजाम न होने की वजह से ये गंदगी बढ़ती जा रही है। हजरत सैयद ख्वाजा फखरुद्दीन शाह बाबा रहमतुल्लाह अलैह दरगाह ग्राउंड में मौजूद ये नाला भी हमेशा भरा रहता है। इसमें भी करीब की बिल्डिंग के लोग कचरा फेंकते हैं। इसके अलावा इस ग्राउंड में भी कचरा पड़ा रहता है। क्या पूरे मुंब्रा शहर में कचरे की निकासी का कोई सही इंतजाम नहीं है?
अंबेडकर नगर से पहले इंडियन स्कूल के सामने वाले रोड पर इस मंदिर के सामने कचरा फेंकने की इस जगह पर घन कचरा विभाग का बोर्ड तो लगा है, मगर कचरा कुंडी गायब है और पास के नाले का हाल भी आप देख सकते हैं। क्या मस्जिद, मंदिर, दरगाह और चर्च जैसी पवित्र जगहों के आसपास इस तरह की गंदगी होनी चाहिए? क्या अस्पताल जैसी जगह के आसपास इस तरह की गंदगी होनी चाहिए? इन जगहों पर लोगों की भीड़ लाजमी तौर पर रहती है और वायरस के फैलने का खदशा बढ़ जाता है। शहर के प्रशासन और आवाम से हमारी अपील है कि अपने इलाके और मोहल्ले को साफ रखने के लिए कड़े से कड़े कदम उठाए जाएं, गंदगी करने वालों को मना किया जाए, उन्हें इस गंदगी से होने वाले नुकसानात से आगाह किया जाए। प्रशासन को चाहिए कि वो अपने अंदर मौजूद कमियों को पूरा करे, स्वच्छता की मुहिम चलाए, उन जगहों पर कचरा कुंडी लगवाई जाए जहां पर उसकी जरूरत है, गंदगी करने वालों से सख्ती से निपटा जाए। इन्हीं सब बातों पर अमल करके हम इस वायरस से लड़ सकते हैं। आपकी इस सब के बारे में क्या राय है, हमें कमेंट करके जरूर बताएं। वीडियो पसंद आए हो तो हमारे चैनल Nazar India News को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। शुक्रिया।